ज्राम मंदर पर देश का मूर आपने समझ लिया है अब आगे बढ़ते हैं देश की राजदानी दिल्ली का रुख करते हैं दिल्ली शराबनीती केस में दिल्ली के मुख्यमंची अर्विन केजिवाल उनको बेल मिलेगी या फिर उनके दिन जेल में ही कटेंगे इस बात का फैसला कल दिल्ली कोर्ट में होने बाला है केजिवाल ने दिल्ली हाई कोर्ट में अपनी गिरफतारी को चुनौती दी थी जिस पर कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा था इसके अलावा शराब नीती केस में आज का दूसरा बड़ा डिवलप्मेंट और सवाल यह है कि आम आदमी पार्टी के पहली पंक्ती के नेताओं के बाद अब क्या दूसरी पंक्ती के नेताओं की गिरफतारी शुरू होने वाली है आज यह सवाल इसली है क्योंकि आज प्रवर्तन निदेशाले ने आम आदमी पार्टी के नेता दूर्गेश पाठक से शराब नीती केस में पूछताच की है इदी ने दूर्गेश के अलावाद दिल्ली के मुक्यमंत्री अर्विन केजिवाल के परसनल असिस्टेंट विबब फुमार से भी पूछताच की है दिल्ली जल बोर्ट मामने में भी आज दिल्ली विदान सबा में बीजेपी विदायकों ने जम कर हंगामा किया मार्चल के जरीए सदन से बाहर निकाले गए विदायकों ने केजिवाल के खिलाफ नारे बाजी करते हुए जल बोर्ट घोटाला केस में भी सीम पर एफाया दर्ज करने की मांग कर ढ़नी बीजेपी ने इस घोटाले को शराब घोटाले से भी बड़ा घोटाला बताया है अब आपको बताते हैं कि जल बोर्ट घोटाला क्या है जिस पर बीजेपी इतना हमलावर हो रही है क्यों इतनी अटाकिंग मोड में दिख रही है बीजेपी का आरोप है कि 10 स्विएज ट्रीट्मेंट प्लांस को दो कैटेगरी में बाता गया ध्याम से पहली कैटेगरी में सिर्फ अप्ग्रेडेशन जबकि दूसरी कैटेगरी में प्लांट की एक शमता बढ़ाने का ठेका था और इसी में घोटाले का पूरा खेल छिपा हुआ है बकॉल बीजेपी बीजेपी ने जल बोड मामने में 28,400 करोड रोपे के गरबन का आरोप लगाया है शराब के बाल अब जल बोड घोटाले के आरोप आम आदमी पार्टी की मुश्किले बढ़ा सकते हैं अलाकि इससे पहले भी दिल्ली सरकार पर कई घोटालों के आरोप लग चुके हैं जिसमें आप याद कीजें दिल्ली में स्कूल में, क्लास्रूम बनाने में घोटाला, मुहला क्लिनिक में फरजी जांच घोटाला, दवाई घोटाला, मुक्हमंत्री आवाज, रेनोवेशन में घोटाला ये तमाम आरोप पहले भी लगे हैं इन आरोपों में शामिल ये पूरी की पूरी फेरिस्त है लेकिन आम आदमी पार्टी के लिए फिलाल सबसे बड़ी मुसीबत दिल्ली शराब गोटा ला है जिसके बीच चुनाव दिल्ली के मुख्यमंतरी को परिशानी में भी डाला है मुख्यमंत्री को उसने जेल में पहुँचा दिया दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्वंद केजुरीवाल दिल्ली के पूर्वन डिप्टी सीयं मनीश सिसोत्या आपके सांसर संजे सिंग दिल्ली शराब खोटाला मामले में आम आद्मी पार्टी के इन दिकजों के बाद अब इडी ने आगे का एक्शन तेज कर दिया है आरोपियों की फेरिस्त में नए नाम जुणने लगे हैं और शुरुवात हुई दो नामों से पहला मुख्यमंत्री के नीजी सचिव विभव कुमार और दूसरा आम आद्मी पार्टी के विधायक दुर्गेश पाठक जिनकी शराब घुटाला मामले में पूस्ताश के लिए आज एडी के सामने पेश हुई और इसके साथ ही पहले से चल रही सियासी जंग और तेज हो गई आम आद्मी पार्टी ने फिर मामले में बीजेपी और केंदु सरकार पर हमला बोला तो बीजेपी ने भी पलटवार में देरी नहीं की इडी एक्षन में नहीं है भारती जंता परटी एक्षन में है इडी तो उसका एक सबसाइडरी है उसको alter आता है इडी करती है बैचारे इडी क्या करेंगे इडी को तो इन्होंने dissolve कर दिया है और ये करेंगे हमने कुच दिन पहले ही आपको बता दिया था कि ये इनके एजेंडा में है, कि कई सारे आम आदमी पर्ट, अब इनको दर्द ये हो रहा है कि केजरी वाल, पहले इने लगा कि केजरी वाल को अंदर कर दो पार्टी तूट जाएगी, अब इनको ये लग रहा है यार पार्टी तो तूट नहीं रही है, इनकी पार्टी तो दोड रही है, अब ये देख रहे हैं कि और बाकी कौन-कौन है जो पार्टी चला सकते हैं या पार्टी चल क्यों रही है, तो सारे लीडरों को ये जेल में डालने के इनकी शडियन्त रहे, और ये तो करेंगे इसमें कोई नया बात नहीं है, पार्टा का नाम किस ने लिया थ मामले में मुख्यमंत्री तक की गिरफ्तारी और मनी ट्रेल का पता लगा लेनी का दावा करने वाली एडी अब इससे जुड़े लोगों से पूस्ताच के जरिये मामले की तह तक जानी में जुटी है, एडी शुरू से ही केजरी वाल पर जाच में सयोग नहीं करने का लगाती रही है और अब उन्हीं सवालू का जवाब वो उनके पिये से जानना चाहती है, वहीं दुर्गेश पाठक से पूस्ताच के जरिये एडी गोवा चुनाओ में पैसे कहां, कब और कैसे खर्च हुए इसकी जानकारी जुटाना चाहती है, क्योंकि गोवा दुर्गेश पाठक ही पार्टी के इंचार्ज थी, जाहिर है अब इन दोनों पर भी गिरफतारी की तलवार लटकी है, अलग-अलग भुटाले के आरोप में इससे पहले भी आम आदमी पार्टी के मंत्री और विधायकों समेथ कई लोगों की गिरफतारी हो चुकी है, साल सत्येंद्र जैन के गिरफतारी होई, जबकि उस साल दिल्ली वक्ती मामले में अनतुल्ला खान को गिरफतार किया गया, और पिछले करीब एक साल में केजरीवाल और मनीश सिसोधिया से लेकर संजे सिन तक गिरफतार हो चुके हैं, शराब घुटाला मामले में गिरफतारि केंपेन की शुरुवात की गई, तो वही बीजेपी भी चुनाव में ब्रफताचार को बड़ा मुद्दा बना कर मैदान में बाजी मारने की त्यारी में जुटी हुई है, दिल्ली की सभी साथ लोकसवा सीटों पर पिछले दो बार से फिलाल बीजेपी का कबसा है, बीजे कर दो से पिला की बार से छो।